लोग जानना चाहते हैं आयशा जी कि कब हो रही है शादी?
हाँ। मेरी?
हाँ, वाकई में सच बता रहा हूँ।
हाँ।
हाँ।
पता नहीं अभी तो कुछ, चलो कुछ सोचते हैं हम।
नहीं, उस पर इन्होंने स्टेटमेंट पिछले दिनों दी है कि मुझे कोई जल्दी नहीं है।
मुझे कोई जल्दी
नहीं, किसी और को तो जल्दी हो सकती है, बहुत चाहने वाले हैं आपके।
उनकी प्रॉब्लम है
भाई वो
Die hard fan।
अब मैं हर किसी की नीड्स को केटर नहीं कर सकती।
वाह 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 वाह, अच्छी बात ये है, लेकिन फिर भी
कंट्रोवर्शियल बात करती है।
अपनी नीड्स को केटर करना है ना।
आप सब लोग जानना चाहते थे कि आयशा कब जो है शादी करने जा रही है, तो जो जो अर्जी डालनी है डाल दीजिए, क्योंकि इस साल के दिसंबर तक लॉक हो जाएगा और शादी की गूंज होगी और बहुत प्यारा हस्बैंड मिलने जा रहा है जो लोडेड भी होगा, मोहब्बत भी
और मैं आपको आयशा जी ये बात disclose कर, मैं आपको सुन लें, इस प्रोग्राम में जितनी भी खैर शादीशुदा खवातीन आई हैं, हमारी बहन ने सर्टिफिकेट दे के भेजा है
Should I believe in this? बताएं। हाँ
और इस साल का ही भेजा।
और हो गई उनकी शादी।
हाँ मान
तो मान लूं मैं ये बात?
आप आंखें बंद करके मान लीजिए,
लो,
क्योंकि मैं खुद जानना चाहती हूँ कि मैं कब राजी
आप
twenty
होंगी
इंशाल्लाह
twenty twenty three लास्ट ईयर है,
शादी करने के लिए।
हाँ
अब आप उसको वेस्ट नहीं करेंगी और अब आप सिर्फ उस नजर, हाँ आयशा की जो सबसे प्यारी चीज़ है कि मिजाजन बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है।
भरपूर एंजॉय करूंगी। ये मैं कहूँगी।
हाँ हाँ हाँ
सवाल पूछूं?
पूछे।
अच्छा, तो ये जिनसे मेरी शादी होगी
हाँ।
हाँ हाँ
वो मेरी जिंदगी में आ चुके हैं अभी?
आ,
नहीं नहीं, अभी आ रहे हैं, ऊंट पे बैठ के आ रहे हैं।
बताए,
दिसंबर तक आएंगे।
नहीं, ये आ, ये पिछले साल से एंट्री हो चुकी हुई।
वो आ चुके हैं?
ओए होए,
ओए होए,
ओए होए,
अगर आप पीछे जाएं
हे हे
आहा,
आयशा जी, आयशा जी सोची प्यादे बंदा गया, आपने बिल्कुल सोच में नहीं पड़ना।
वाओ। अभी मैं कैलकुलेट करती हूँ किस किस से मिली थी।
आयशा जी जी कुछ हमारे सर्वे के मुताबिक जब हमने बताया कि आप तशरीफ़ ला रही हैं तो कुछ सवाल
जी जी
सर्वे के मुताबिक
लोग जानना चाह रहे थे कि आप अपने लाइफ पार्टनर में क्या खासियत देखना चाहेंगी?
बताइए। अच्छा, एक तो मैं पहले भी ये जवाब दे चुकी हूँ, मुझे ना पता नहीं लंबे लोग थोड़े ज़्यादा
लंबे लोग।
क्यों क्यों?
अट्रैक्टिव लगते हैं।
क्यों वजह?
क्योंकि उनकी अकल गिट्टों में होती है,
आपकी हाइट लंबी है।
नहीं सर, ये नौमान भाई,
आप भी तो लंबे हैं,
वेरी ट्रू, वेरी ट्रू।
थोड़े स्पिरिचुअल भी हों।
अच्छा, एक निशानी और है, वो आने वाला मशहूर आदमी है।
अरे लो,
लो,
ओके, आई आल्सो वांट के सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा हो,
हाँ,
हाँ हाँ,
रिस्पेक्टफुल हो, मेरे लिए अच्छा हो,
कोई काम जो करना आपको बहुत मुश्किल लगता है।
सुबह जल्दी उठना और रात को जल्दी सोना।
अब मैं कुछ नाम लूँ तो इनको कोई मशवरा देना चाहेंगी?
ओके, हेरा मानी तो जो भी कर रही हैं इट्स वर्किंग, उनके लिए शी इज स्पॉट ऑन.
हीरा मानी साहिबा, हाँ वो उनके लिए बिल्कुल ठीक बात, बहुत अच्छी बात है।
तो यासिर साहिबा,
निदा यासिर साहिबा, निदा यासिर साहब,
Nida maybe should stop caring about physical appearances also.
सज्जल अली साहिबा,
मशवरा ये है कि सजल अब तुम डायरेक्ट और प्रोड्यूस करो कोई सीरियल या कोई film.
शेख रशीद साहब,
I have nothing to say, मतलब सही है,
अच्छा भुट्टो साहब, बिलावल भुट्टो साहब,
वेरी गुड, आपकी उर्दू बेहतर हो रही है और और बेहतर करें, that's the key to सक्सेस।
मैं अच्छी बात। आपके और इन सब के हर दिल अजीज डॉक्टर आमिर लियाकत साहब।
मुझे लगता है कि अपनी प्राइवेट ज़िंदगी की चीज़ें पब्लिकली इस तरह उनको डिस्कस नहीं करना चाहिए और उनका उनका बेसिकली हाँ।
हम्म, तमाशा नहीं बनाना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। आयशा जी, आपके हवाले से एक ये भी तासुर लिया जाता है कि आप कंट्रोवर्शियल बहुत सारी चीज़ें कर जाती हैं, क्या चाहते हुए करती हैं, चाहती हैं कि कंट्रोवर्सीज बने? कुछ आपकी बोल्ड शूट्स आ जाती हैं कभी, उस पर ले दे शुरू हो जाती है।
बिल्कुल भी नहीं। <laughs>
आ, कुछ आप स्टेटमेंट्स, मेरे ख्याल में जो मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इंसान के माजी में अगर कुछ हुआ हो तो ज़रूरी नहीं है कि किसी की देखा देखी आप भी उसका बरमला इजहार कर दें।
हम्म हम्म हम्म
इससे मैं ये समझता हूँ कि समटाइम्स इमेज डैमेज होने का बड़ा ख़तरा।
foot in the mouth type situation हो जाती है।
हाँ, क्यों
हाँ, किसी को देख के नहीं, आ, जब आपको आ,
या ऐसी क्या ज़रूरत पड़ जाती है कि हम बिल्कुल ही आ, भूल जाते हैं कि हम जिस सोसाइटी और माशरे का हिस्सा हैं वहाँ सर्वाइवल कितना मुश्किल हो जाएगा, और लोग यहाँ पे उस तरह से बाशऊर नहीं है कि वो उसको पॉजिटिव ले लें।
आ, यार एब्सोल्युटली यस, ये मैं भूल जाती हूँ, आप सही कह रहे हैं, but I need to follow my truth.
हाँ, हम्म,
जो मुझे सही लगता है और जो मुझे सच लगता है और जहाँ मुझे लगता है कि सच को सामने आना ज़रूरी है तो मैं उसको
कुछ हासिल होता है सच को सामने लाके?
um, नहीं, बहुत मुश्किल है,
जैसा सच आप बोली, आपको लगा कि आपको बहुत आपकी वाहवाकार हुई और
लेकिन हर चीज़ आप वाहवाकार के लिए तो नहीं करते ना।
अच्छा, तो किसके लिए आपने फिर?
At the end of the day आप अपनी पर्सनल एक not satisfaction but you need to answer to yourself, right? Don't you?
ओहो,
I don't think so.
You do. At the end of the day आप हैं और आपका खुदा है, बस।
बस।
लेकिन मैंने कभी किसी का नाम लेके या कभी किसी आ, को आप कहते हैं ना कि you put someone in the spot, I never done that.
हम्म हम्म, नहीं नहीं, किसी को नहीं Support, आप किसी किसी को ही सपोर्ट करता है ना, या किसी किसी तहरीक को सपोर्ट कर रही थी?
नहीं, मैं किसी इंसान को सपोर्ट नहीं करती, मैं किसी तहरीक को भी सपोर्ट नहीं करती, मैं अपनी सच को और मैं विक्टिम्स को जी पूछा था, बल्कि बहुत लोगों ने पूछा।
किस किस को सपोर्ट? किसी ने आपसे वो सच पूछा था? अच्छा, आपने कहा कि मैं फिर बोल ही दूं फिर ये।
नहीं, मैंने तो कभी भी ओपनली कभी ऐसा कोई चीज़ नहीं बोली।
हम्म हम्म, but it came out.
I don't even know what you are talking about, but I will say okay.
हाँ, we would, I am actually discussing वो हैरासमेंट वाली बात जो हुई थी।
या Nauman भाई, I have been through it myself and I never spoke about it.
hmm,
मैंने सालों उस बात को सप्रेस करके रख दिया,
जहाँ पे ज़िंदगी के इतने साल गुजर गए तो गुजरने देती, वो गलत तासुर को डेवलप करने की क्या ज़रूरत थी?
लेकिन उसके फ्लिप साइड पे कुछ ऐसे लोग भी होते हैं who when they hear someone in a position of influence talking about something real and human, तो बहुत सारों को इंस्पिरेशन मिलती है और बहुत सारी ख़वातीन हैं जिनके साथ बहुत कुछ हो रहा होता है and they never speak about it.
हम्म hmm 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 हाँ। हाँ। हम्म हम्म हम्म
मैंने नहीं बात की पंद्रह साल उस चीज़ के बारे में, not even to my best friend.
हम्म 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 हम्म
And then जब किसी एक इंसान ने उठ के कहा कि मेरे साथ ये हुआ, तो मुझे थोड़ी सी स्ट्रेंथ मिली कि okay, I want to talk about it too, and maybe other people who've been through it can be like, okay, we are not alone, you know.
हम्म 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 हम्म।
And मुझे लगता है कि अपनी वाह से बेहतर है कि आप किसी की ज़िंदगी को पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस कर पाएँ या उनको कुछ सिखा पाएँ, दैट्स बेटर।
जावेद इकबाल एक बड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक, इसीलिए इस फिल्म के लिए भी हामी भर दी कि ये एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक।
बिल्कुल। नो, जो कैरेक्टर मुझे ऑफर हुआ था, I really liked it, it was very strong and empowering.
हम्म हम्म
जो फिल्म है it's based on true event, लेकिन जो फीमेल पुलिस ऑफिसर का कैरेक्टर है दैट डिडंट रियली एग्जिस्ट।
हाँ। हम्म हम्म
एक मेल पुलिस ऑफिसर ही थे जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन को लीड किया था।
हाँ, मुझे मालूम है सारा।
तो आ, मैंने कहा कि this is something challenging, I wanted to do it.
हम्म कितना नुकसान हुआ शोएब साहब को, शोएब मलिक साहब को उन तस्वीर का?
बहुत फ़ायदा नहीं हुआ।
अच्छा, फायदा हुआ है।
फायदा हुआ है, उसके बाद उन्होंने इनिंग खेली है कोई।
<laughs> नुकसान, आई डोंट थिंक नुकसान हुआ है उनको।
<laughs>
Shoaib and I are really good friends, हमने मज़े में मज़े में वो शूट कर ली और हम दोनों को फ़ायदा ही हुआ, नुकसान नहीं हुआ, शुक्र है।
I know I know I know I know I know I know I know. हाँ, नुकसान नहीं। आपको पता है कि सानिया मिर्जा साहिबा को कितनी दफा वो तस्वीरें टैग हुई हैं?
She is such a lovely human,
Lovely human being.
क्या बात है, सेम ईयर सर, हमने
lovely,
हाँ।
हमने इंटरव्यू, बहुत अच्छी खातून।
and उनको पता है that I mean we are friends and हंसी मजाक में मीम्स बनी और हमने we took it all in good humour.
हम्म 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 हाँ हाँ
एक दफ़ा तो मैंने रिप्लाई भी कर दिया एक ट्रोल को एंड हीज़ लाइक कि आपकी शादी कब हो रही है, एंड I am like भाई हम दोस्त हैं बहुत अच्छे, he is happily married.
हाँ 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 हाँ।
Okay.